Hello everyone, welcome to Gyanalay. आइए आज अपने इस वीडियो में हम बात करते हैं nvs के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि nvs, केवीएस, अब तो EMRS भी, ये कुछ ऐसे स्कूल्स हैं, ये कुछ ऐसे आप कह सकते हो प्लेटफॉर्म है जो कि ना सिर्फ स्टूडेंट्स को अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहे हैं आगे बढ़ने के लिए, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, बट देन साथ ही साथ ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हो रिक्रूटमेंट के लिए, आप कह सकते हो जो teaching and non teaching staff है उन सभी के लिए जो कि एक अच्छा प्लेटफॉर्म क्रिएट कर रहे हैं, ताकि वो लोग भी जो कि गवर्नमेंट सर्विसेज में आए, गवर्नमेंट सर्विसेज अवेल कर सके, कहीं ना कहीं उनको अच्छी सैलरी पे कर रहे हैं उनके काम के लिए। आप कह सकते हो ये एक तरह का विन विन सिचुएशन है, ये एक तरह का अपलिफ्टमेंट मोड है जो कि फॉलो किया जा रहा है teaching, non teaching as well as students level पे। तो हम लोग इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। साथ ही साथ आज अपने इस वीडियो में Gyanalay के माध्यम से मैं आप लोगों को आ, ये वीडियो हम काफ़ी शॉर्ट रखेंगे क्योंकि इसमें मैं बस आपको बेसिक पॉइंट समझाने की कोशिश कर रही हूँ, और वो ये है कि देखिए nvs के नोटिफिकेशन के कॉन्टेक्स्ट में जो लोग कह रहे हैं कि 15 जुलाई को नोटिफिकेशन आ जानी थी, 15 जुलाई को जो की है नोटिफिकेशन आई नहीं है, अब एग्जाम ये लोग करेंगे या नहीं करेंगे, रिक्रूटमेंट होगा या नहीं होगा, तो ये पूरा वीडियो जो कि है शॉर्ट में जो मैंने बनाया है वो इसी चीज़ पे चर्चा करने के लिए है। तो आइए आप सब मेरे साथ जुड़े रहिए और अंत तक हम ज़रूर एक पॉजिटिव कंक्लूजन पे पहुंचेंगे। आइए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। देखिए मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि nvs का जो कैलेंडर है वो टेंटेटिव डेट्स बताता है, है ना। वहाँ पे लिखा गया है कि हाँ भाई 15 जुलाई से 15 अगस्त के बीच में हम नोटिफिकेशन निकालेंगे। अब ये जो 15 जुलाई का डेट है, जो लोग इस 15 जुलाई के डेट को स्पेसिफिकली बस इसी पे फोकस कर रहे हैं, मैं उनसे बताना चाहती हूँ कि देखिए प्रॉब्लम ये है कि nvs का एग्जाम आप जानते हो एनटीए कंडक्ट करिए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी लेते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर ही ये सारा सिस्टम वर्क कर रहा है। हम जान रहे हैं कि नीट के एग्जाम में पेपर लीक हुआ है जो कि एनटीए से जुड़ा है। आप देख रहे हो कि कहीं ना कहीं मतलब एग्जाम्स वो कंडक्ट करे और वहां पे पेपर लीक हुआ है, तो लोग जो कि बहुत ज़्यादा डिसहार्टेंड हो गए हैं, कहीं ना कहीं लोग कंफ्यूज हैं इस चीज़ को लेके कि अब रिक्रूटमेंट होगा या नहीं होगा। देखिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप पॉजिटिव रहें। जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं, जो लोग भी govt jobs अवेल करना चाह रहे हैं टीचिंग के लाइन में, वो nvs में अपना करियर देख रहे हैं, इसको आगे वो बढ़ाना चाह रहे हैं सिलेक्शन लेके, देखिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और आप लोगों ने बहुत अच्छा लाइन भी चुन रखा है अपने लिए, आ, मतलब करियर ऑप्शन जो आपने ले रखा है वो भी बहुत अच्छा है। आपके हाथ में ये है कि आप प्रिपरेशन करो, आप प्रिपरेशन करो और एग्जाम के डेट का आप जो नोटिफिकेशन है उसके निकलने का आप वेट कर सकते हो। लेकिन सिर्फ नेगेटिव हो जाना या सिर्फ एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस माइंड में लेके चलना सही नहीं होगा मेरे हिसाब से, क्योंकि आप देखो, देखिए जो एग्जाम पेपर लीक का मैटर हुआ, नीट एग्जाम का हम सब जानते हैं, उसके कारण क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा डिपार्टमेंटल चेंजेस आ रहे हैं। आप कह सकते हो माइनर भी और मेजर भी बहुत ज़्यादा जो कि है। देखिए इसका जो पेपर लीक का जो कॉन्सिक्वेंस है वो अंदर अंदर डिपार्टमेंट में भी जो कि है बहुत ज़्यादा पड़ता है, है ना। तो कहीं ना कहीं सरकार इसको लेके भी जो कि बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो रही है, इसको सुधारने की कोशिश कर रही है, लेकिन इसके कारण जो थोड़ा डिले हो रहा है नोटिफिकेशन निकालने में, आपको उसका नेगेटिव इम्पैक्ट अपने ऊपर नहीं आने देना है कि भाई मैं कैसे क्या चीज़ की तैयारी करूं, भाई ये तो नोटिफिकेशन ही नहीं निकाल रहे हैं, एग्जाम होगा या नहीं होगा, रिक्रूटमेंट करेंगे या नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। देखिए पेपर लीक हुआ है, पेपर लीक के कारण डिपार्टमेंटल चेंजेस आ रहे हैं, माइनर और मेजर लेवल के चेंजेस हो रहे हैं अंदर अंदर इस तरीके से कि इस चीज़ को कैसे स्टॉप किया जाए, लोगों का विश्वास ना उठ जाए एजुकेशन सिस्टम से, जो एग्जाम्स कंडक्ट हो रहे हैं लोग उस पर जो कि है अपना फेथ अपना बिलीव रख सके, इसके कारण बहुत ज़्यादा चेंजेस लाए जा रहे हैं जिसके कारण की डिले हो रहा है, हम ये मान सकते हैं। लेकिन आप ये भी देखो कि ऐसा कुछ श्योर नहीं है बिल्कुल कि एकदम 14 जुलाई का 14 जुलाई को ही जो कि है, ये टेंटेटिव डेट्स हैं ऐसे भी फर्स्टली, तो एकदम 14 जुलाई का 14 जुलाई को ही नोटिफिकेशन आना है ऐसा नहीं है। 14 जुलाई से 15 अगस्त के बीच में नोटिफिकेशन आ सकता है और आप पॉजिटिव रहो कि इस बीच में नोटिफिकेशन आएगा भी NVS का। और जहां तक बात रही कि रिक्रूटमेंट होगा या नहीं होगा, तो देखो आप ये मत सोच के चलो एक कहीं डिले होने से ऐसा नहीं होता है कि रिक्रूटमेंट नहीं हो रहा है। आप देखो यूपी के जो एग्जाम्स है आप देख सकते हो, टीजीटी पीजीटी के जो एग्जाम्स है 2022 में था, लेकिन अभी देखो जो कि ये बहुत ज़्यादा डिले हुआ है। लेकिन जो आपके हाथ में है वो ये है कि आपको पढ़ाई करनी है, आपको पॉजिटिव रहना है, आपको अपना माइंडसेट रखना है कि हाँ आपको पढ़ना है और आपको निकालना है, आपको सिलेक्शन पाना है। उसके लिए आपको अपनी प्रिपरेशन स्टॉप नहीं करनी है, आपको पढ़ना है। और जहां तक बात रही नोटिफिकेशन की, आप बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। नोटिफिकेशन मेरे हिसाब से 15 जुलाई से, सॉरी फिफ्टी, हाँ फिफ्टीन जुलाई से, फोर्टीन जुलाई से फिफ्टीन अगस्त के बीच ही निकलेगा। 14 जुलाई को एग्जैक्ट नहीं निकला है, इसका मतलब ये नहीं है कि नोटिफिकेशन निकलेगा ही नहीं। तो प्लीज पॉजिटिव रहें, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखें, एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे बढ़े और सिलेक्शन पाने की कोशिश करें। ये सोचकर नहीं चले कि अब रिक्रूटमेंट ही नहीं होगा, नोटिफिकेशन ही नहीं निकलेगा, ऐसा नहीं है। हर चीज़ का पॉजिटिव साइड पहले देखें, प्रोज एंड कॉन्स सब जगह है। डिपार्टमेंटल चेंजेस के कारण अगर डिले हो रहे हैं तो डिले का मतलब ये नहीं होता है कि नोटिफिकेशन ही नहीं निकलेगा, या फिर उसका मतलब ये नहीं होता है कि वो लोग रिक्रूटमेंट ही नहीं करेंगे। थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन जो प्रोसीजर है उसे अडॉप्ट किया जाएगा, उसे फॉलो किया जाएगा। आप अपने पार्ट पे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखें और जो भी अपने पढ़ाई का सिलेबस है, जो भी आपकी पढ़ाई का तरीका है, उसे डे दिन पर दिन जो कि एनहेंस करें एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ। So thank you so much for watching the video till the end. Please stay tuned to Gyanalay and please do like, share and subscribe our channel. Thank you.